साथियों अभी मौसम चल रहा है बारिस का और बारिस के साथ साथ बारिस से आने से पहले कि जो उमस होती है वो बहुत ज़्यादा परेसान कर रही है हमारी गायों को हमारी बेसों को और ऐसी कंडिशन में एक प्रमुक समश्या फिल्ड से आरी है और वो आरी है अच्छानक से दूद कम हुआ है तो वहाँ एक विशेज फेक्टर को याद रखिएगा और वो यह है कि अभी नमी का मौसम चल रहा है और नमी में बहुत सारे किटानों विशेज तोर से बैक्टिरिया आपके इर्दगिर्द आपकी गाय भेंस के इर्दगिर्द है और वो उसे किसी भी तरीके का इंफेक्शन कर सकते हैं वो इंफेक्शन हो सकता है अडर में तो वो इंफेक्शन पूरी बोडी में भी हो सकता है अगर इंफेक्शन हुआ है पूरी बोडी में इंफेक्शन हुआ है तो पसको खाना पर ना कम कर देगा तो आप तुरंत नोट कीजिए जब बिना प्रॉपर है इसका मतलब थोड़ा बहुत इंफेक्शन अडर में हो सकता है अडर वाले इंफेक्शन से कई बार जो है वो खाना बिना चालू देता है तो वो आप पता कर सकते हैं मैंने पिछले वीडियो में आपको पता करने का तरीका बताया था कि अडर की आप कित्सक से एंडिबायोटिक का इस्तेमाल करवाना पड़ेगा लेकिन कई बार क्या होता है नहीं साथ कोई इंफेक्शन नहीं है खाना बीना भी प्रॉपर है फिर भी अचानक से दूद कम हो गया है वहाँ पर हमें विशेज फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ता है कुछ सम्में एनर्जी लोस बहुत ज़्यदा देखा गया है तो ऐसी कंडिशन में एनर्जी टॉनिक यूज़ करना पड़ेगा मैंने यहां पर लिया है हिम सक्ती और आपके एरिया में जो भी एनर्जी टॉनिक मिलता है वो आप यूज़ कर सकते हैं वो हिम सक्ती हो सकता है जो हमें देने कितने हैं 200 ml कितना देना रहता है 200 ml आपको रोज देना है od od का मतलब दिन में एक बार तो 200 ml रोज आप energy टोनिक चालो कर दीजिए पास दिन की डोज है मात्र पास दिन में आप दूद को वापस उतना ही बड़ा लेंगे इसके साथ साथ क्या करना रहेगा इसके साथ साथ देखिए M&M ये पाउच आते हैं जो अडर की growth के लिए या अडर की हर problem के लिए होते हैं जो मैंने आपको कई वीडियो में पहले भी बताया हैं यहाँ पर भी आपको देने पड़ेंगे अगर हम बात करें M&M की जो की wets pharma का आता है M&M आपको 50 ग्राम पहुच देना रहेगा क्योंकि यहाँ पर जो पहुच आते हैं 60 ग्राम के पहुच आते हैं M&M में किसी किसी company के जो आते हैं यह मैं status वाले उसमें 50 ग्राम आते हैं किसी में 60 ग्राम आते हैं तो किसी में उपर निचे भी आ सकते हैं किसी के 3 पहुच आते हैं किसी के 5 आते हैं किसी के 6 आते हैं किसी के 4 आते हैं यहाँ पर इसके 5 पहुच आते हैं तो आप रोज 1 पहुच 60 ग्राम का रोज दीजिए दाना मिसरन में मिला दीजिए और कितने दिन तक देना है 5 ते 5 दिन तक आपको एक एक पाउस देना है इधर ये भी आपको 5 दिन तक देना है यानि 200-200 ML 5 दिन तो ये 5 दिन की डूस है मातर 5 दिन में दूद को ये अच्छी तरीके से बढ़ा देगे इसके बाद आपको लगता है कि कैल्सियम की कमी है और कई बार कैल्सियम कमी होती है और कई बार तो हमारे फस्वालक कैल्सियम को बंद नहीं करते यानि अधिकतर जो कमेंट आते हैं उसमें यह आता है साहब हम कैल्सियम तो दे रहे हैं उसके बावजूद दूद आता हो गया है, तो calcium अगर दे रहे हैं, well and good अगर नहीं दे रहे हैं, तो एक formula मैंने आपको एक वीडियो में बताया था, ostrovet, fort और wymerol दोनों को मिला करके देने का formula, तो भाई ये भी दे सकते हैं आप, किसी भी company का आपके area में जो मिल रहा है, अच्छा सा calcium, उसको भी आप दे सकते हैं, calcium देने से क्या होगा, कि जो दूद लगातार, लगातार बना रहा है, तो वो लगातार बढ़ता ही रहेगा, बनता ही रहेगा, तो कोई problem नहीं रहेगी, man formula, यह है, उसके बाद आप दूद बढ़ाने के लिए, कोई भी चीज, कोई भी powder, कोई भी mineral mixture दे सकते हैं, actually क्या होता है, कि जो liquid दिया जाता है calcium, उसको आप अलग से लीजिए, और mineral mixture 50-100 gram, अपनी गाएबेंस को अलग से दीजिए, फिर देखिए कमाल, जो एक्तम से दूद कम हुआ है, वो बिलकुल बढ़ जाएगा, और खाने में जो diet है, उसका भी आप इसे जान रखिए, diet को संतुलित रखिए, ना ज़्यादा अनाज है तो ना ज़्यादा खली है, और चोकर, चूरी, सब उसमें मिक्स करके दीजिए, नमक जरूर एड़ कीजिए, ये सब चीज़ें अगर आप देंगे, और फिर ये मैडिशन दे देते हैं, तो जो अचानक से दूद कम हुआ है, जो अभी जिकायत आ रही है, भाई वापिस दूद को बढ़ा सकते हैं।